राधे राधे दोस्तों, आज हम बनाएंगे Day - 9 lunch box recipe जो कि बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और पौष्टिकता से भरपूर है। खिचड़ी को हम ओट्स से बनाने वाले हैं जो कि बच्चों की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और साथ ही हम इसमें डालेंगे बहुत सारी सब्जियां और हम खिचड़ी को और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने का प्रयास करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि अभी तक आपने हमारी बाकी की lunch box recipe नहीं देखी है तो जल्दी से उन्हें भी देख लीजिए। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और पौष्टिकता से भरपूर है और आप भी अपने बच्चों के टिफ़िन में यह रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी और बनाते हैं हेल्दी, टेस्टी, पौष्टिकता से भरपूर ओट्स की खिचड़ी। सबसे पहले हम लेंगे कुकर और कुकर में हमने डाल दिया है एक चम्मच तेल। तेल जब थोड़ा गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे दो चुटकी हींग और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को अच्छे से तड़का लेना है। जब जीरा अच्छे से तड़क जाए तब हम इसमें डाल देंगे एक बारीक कट की हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कट किया हुआ टमाटर और एक कटोरी हम इसमें डाल देंगे बारीक कट किया हुआ पालक, जिससे बच्चों को आयरन भी भरपूर मिलेगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक और इसे अच्छे से मिक्स करके हमें एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से भून लेना है। यदि आपके बच्चे थोड़ा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे भिगी हुई मूंग दाल। तो हमने यहाँ पर वन बाय फोर कप दाल को अच्छे से धो करके दो से तीन घंटे के लिए भिगो दिया था। तो दाल हम इसमें डाल देंगे और अब हम इसमें लेंगे आधा कप ओट्स और इसे बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। इसे एक से दो मिनट तक हम अच्छे से मिक्स करते हुए इसे इसी तरीके से हम पकाते रहेंगे। और इसे पकाते वक्त हमें गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो रखना है। लो फ्लेम पर ही सारे मसाले और सब्जियों को हमें अच्छे से इसे भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो हमने यहाँ पर डेढ़ ग्लास पानी का यूज़ किया है और पानी डालने के बाद में अच्छे से हमें ढक्कन को लगा देना है और बिल्कुल मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से पका लेना है। और इसे तब तक पकाना है जब तक कि एक विसल बिल्कुल कम्प्लीटली आ ना जाए और सेकेंड विसल आने पर हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और विसल को निकालना नहीं है। बिल्कुल अपने आप ही कुकर से गैस बाहर होनी चाहिए, ताकि क्या होगा कि हमारी खिचड़ी जो है बिल्कुल परफेक्टली बन करके तैयार होगी। कुकर से गैस अच्छे से निकल चुकी है। अब हम कुकर का ढक्कन खोल लेते हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी ओट्स की खिचड़ी बन करके तैयार हुई है। ओट्स की जो खिचड़ी है बहुत ही हेल्दी टेस्टी होती है। यदि आप इसे वेट लॉस रेसिपी में भी शामिल करना चाहते हैं तो आप इसे कर सकते हैं। यदि आप डेली शाम के समय इसे ही खाएंगे तो आपका वज़न जो है ज़रूर कम होगा और बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप बच्चों की मनपसंद सब्जियां भी इसमें ऐड कर सकते हैं। बच्चों के लिए कुछ भी बनाएं तो हमेशा सब्जियां जो है बिल्कुल बारीक कट करके ही डालें, ताकि बच्चे जो है बिल्कुल अच्छे से खा लें। उन्हें ना भी पसंद होगी तो वो बहुत ही शौक से पूरा lunch box फिनिश कर लेंगे। तो चलिए खिचड़ी तैयार है। अब lunch box हम पैक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम टिफ़िन बॉक्स में रखेंगे हेल्दी और पौष्टिकता से भरपूर ओट्स की खिचड़ी, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाती है। तो आप सुबह की भाग दौड़ में बहुत ही झटपट से इसे बना करके तैयार कर सकते हैं।
साथ ही हम रख रहे हैं आलू के चिप्स और फ्रूट्स में हमने रख दिया है एक कट किया हुआ आम। तो लीजिए, तैयार है बिल्कुल हेल्दी, टेस्टी, पौष्टिकता से भरपूर Day - 9 lunch box. आपको हमारी lunch box recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching. Please like, share, subscribe. Okay bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा।